अगर आपने अभी तक हमारे चैनल ब्रिज कन्या को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और साथ में ही घंटी के निशान को दबाएं दोस्तों जोतिशी उपायों में अनेक वस्तूओं का उप्योग किया जाता है इन मेंसे कुछ चीजें बहुत ही चमतकारी होती है अगर इनका विधी विधान से सही प्रेयोग किया जाए तो ये हर परिशानी दूर कर देती है और हर मनो कामना भी पूरी करती है आज हम आपको जोतिशी उपायों में काम आने वाली कुछ ऐसी ही चीजें और उनके प्रयोगों के बारे में बताने वाले हैं जो के कुछ इस प्रकार है सबसे पहली वस्तू है गोमती चक्र कुछ जोतिशी प्रयोगों में एक ऐसे पत्थर का उप्योग किया जाता है जो दिखने में साधारन होता है लेकिन आश्चर्य जनक तरीके से अपना प्रभाव दिखाता है उस पत्थर का नाम है गोमती चक्र गौमती चक्र कब कीमत वाला एक ऐसा पत्थर है जो गौमती नदी से मिलता है ये है इसके कुछ खास उपाए अगर आप कोट का चेहरी जाते समय घर के बाहर गौमती चक्र रखकर उस पर दाहीना पाउं रखकर जाएं तो उस दिन कोट का चेहरी में सफलता प्राप्त होने के योग बढ़ जाते हैं अगर शत्रू बढ़ जाएं तो जितने अक्षर का शत्रू का नाम है उतने गौमती चक्र लेकर उस पर शत्रू का नाम लिखकर उन्हें जमीन में गाड़ दें तो शत्रू परास्त हो जाएंगे यानि कि आपको हर शत्रू के लिए यो पाया लग-लग करना होगा मानने लिए आपके शत्रू का नाम है अमुक Mage की जगह आपका जो भी शत्रू का नाम है आप उसका इस्तवाल कीजिए अब अमुक में तीन अक्षर है अ, मू, और क अब आपको तीन गोमती चक्र लेने है एक पर आपको अ लिखना है दूसरे पर आपको मू लिखना है और तीसरे पर आपको क लिखना है अब अ, मू, क ये तीन गोमती चक्र आपको जमीन में गाड़ देने है इस तरह से जो भी आपके शत्रू का नाम है उतने अक्षर आपको गिन लेने हैं और उतने ही गोमती चक्र लेने हैं और हर गोमती चक्र पर एक एक अक्षर लिखना है उसके बाद इस गोमती चक्र जितने भी है उन्हें जमीन में गाड़ देना है इससे आपके शत्रू आपक धन स्थान याने ऐसी जगहा रखें जहां आप पैसे रखते हों धन की समस्य आपने आप रही समाप्त हो जाएगी अगली वस्तू है काली हल्दी भोजन में उप्योग की जाने वाथी के बारे में हम सब भी जानते हैं हल्दी की एक प्रजाती ऐसी भी है जिसका उपयोग जोतिशी उपाए में किया जाता है वो है काली हल्दी काली हल्दी को धन्वे बुध्धी का कारक माना जाता है काली हल्दी अनेक तरह के बुरे प्रभाव को कम करती है चलिए जानते हैं काली हल्दी के कौन से उपाए है जिन्हें अपना कर आप अपने दाने बनाने हैं, उन्हें धागे में पिरोकर धूप, गूगल या लोबान से इन दानों को थोड़ी दिर धूए में रखना है, यानि कि धूप देनी है, इसके बाद इसे पहन ले, जो भी व्यक्ति इस तरहां की माला पहनता है, वो ग्रहों के दुश प्रभावों, टोने ट को वे नजर के प्रभाव से सुरक्षित रहता है, अगर आप किसी भी नए कार्या के लिए जा रहे हैं, तो काली हल्दी का टीका लगा कर जाएं और उस कार्या में आपको सफलता मिलने के इससे योग बनेंगे, दोस्तों, अगली वस्तु है नारियल, लगू नारियल, जी ह लगू नारियल के कुछ साधारन उपाए, कुछ इस प्रकार है, सबसे पहला उपाए है, आपको ग्यारा लगू नारियल लेने है, मा लक्ष्मी के चर्णों में इन्हे रखें, और उसके बाद, ओम महा लक्ष्मय चवद महे, विश्नू पतनिम चवधी मही, तनो लक्ष्म प्रचो दयात, इस मंत्र का जब करना है, मंत्र में एक बार फिर से दोहरा रही हूं, मंत्र है, ओम महा लक्ष्मय चवध महे, विश्नू पतनिम चवधी मही, तनो लक्ष्मी प्रचो दयात, अगर आपको ये मंत्र लिखित में चाहिए, तो आप हमें कमिंस में बता सकते है वहां हम आपको ये मंत्र लिखित में देंगे, माला जब करने के बाद एक लाल कपड़े में उन लगू नारियलों को लपेट कर तिजोरी में रख दें और दिपावली के दूसरे दिन किसी नदी या तलाब में विसरजित कर दें, ऐसा करने से धन लाब के योग बनते हैं लपेट कर गयाने के तिजोरी में रखना है, दोस्तो लगू नारियल का एक और उपाई भी है जो आप आजमा सकते हैं, जो कि कुछ इस प्रकार है, धन, वैभव और समरिधी पानी के लिए ये उपाई है, आपको पांच लगू नारियल लेने हैं और उस पर केसर से तिलक क करते समय 27 बार बताए जाने वाले मंत्र का मन ही मन जब करना है, मंत्र है एम हलिम श्रिम कलिम, जी हाँ दोस्तो ये मंत्र है एम हलिम श्रिम कलिम, अगर आपको ये मंत्र लिखित में चाहिए तो आप ये भी कमेंट्स पर बता सकते हैं, हम आपको ये मंत्र भी लिखित में जरूर देंगे इसका आपको 27 बार हर नारियल पर तिलक करते हुए जब करना है यानि कि जब आप पहले नारियल पर केसर से तिलक करेंगे तो 27 बार आपको इस मंत्र का एम, हलिम, श्रिम, क्लिम इस मंत्र का 27 बार जब करना है उसके बाद जब आप दूसरे नारियल पर जब अगला उपाई है अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में कभी धन धानिया की कमी न रहे और अनका भंडार भरा रहे तो 11 लगूनारियल एक पीले कपड़े में बांध कर रसोई घर के प्धन कोने में बांध दे इससे आपकी मनो कामना पूरी हो सकती है अगली वस्तु है दक्षिनावर्ती शंख जोते शास्त्र में दक्षिनावर्ती शंख का विशेश महत्व है इस शंख को विधी विधान पुर्वक घर में रखने से कई प्रकार की बाधाएं शांत हो जाती है और धन की भी कमी कभ नहीं होती दक्षिनावर्ती शंख के अनीक लाब हैं लेकिन इसे घर में रखने से पहले इसका शुद्धी करन अवश्य करना चाहिए इस विधी से आप शुद्धी करन कर सकते हैं आपको करना ये है कि लाल कपड़ी के ऊपर दक्षिनावर्ती शंख को रखकर इसमें गंगा जल भरें और कुश के आसन पर बैठ कर बताय जाने वाले मंत्र का आप जब करें मंत्र है ओम श्री लक्ष्मी सहोधराय नम है मंत्र में एक पर फिर से दोहरा रही हूं मंत्र है ओम श्री लक्ष्मी सहोधराय नम है इस मंत्र की कम से कम पांच माला जब करें यह दक्षिना वर दक्षिनावर्ति शंख के इस्तमाल से कौन-कौन से उपाया आप कर सकते हैं जिन से आपकी परिशानियां दूर हो सकती है। मंत्र आदी का प्रभाव समाप्त हो जाता है। इसे घर में रखने से सभी प्रकार की नाकारात्मक उर्जा अपने आप ही समाप्त हो जाती है। ये बाजार में आसानी से मिल जाते हैं। मंत्र जब के लिए इसकी माला भी बनती है। चलिए बताते हैं कि कमल गटे के कौन से उप्योग से आप अपनी परिशानियों से चुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहला जो प्योग है वो है अगर आप रोजाना 108 कमल के बीजों से आहुती दें और ऐसा 21 दिन तक करें तो आने वाली कई पीडियां संपन बनी रहती है। अगर दुकान में कमल गटे की माला बिच्छा कर उसके उपर भगवती लक्ष्मी का चित्र स्थापित किया जाए तो व्यापार अच्छा चलता है। जो व्यक्ति प्रतेक बुधवार को 108 कमल गटे के बीज लेकर घी के साथ एक एक करके अगनी में 108 आहुती देता है। उसके घर से दरिदरता हमीशा के लिए चली जाती है। जो व्यक्ति कमल गटे की माला अपने गले में धारन करता है उस पर मालक्ष्मी की कृपा सदा बनी रहती है। तो दोस्तो ये हमने आपको बताई कुछ वस्तुए जिन्हें घर में रखना शुब है साथ ही हमने आपको बताया कि उनके किस तरह के उप्योग से आप अपनी परिशानियों से चुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंस में जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें अगर आप हमें इसी नाम से फेस्बुक पेज के लिए फेस्बुक पर सर्च करेंगे तो आपको हमारा पेज मिलेगा उस पर फॉलो करें लाइक करें उस पर भी हम रोजाना नई वीडियो के साथ आते हैं साथ ही यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद दोस्तों आपका दिन शुब रहे जैमाता दी